नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपनी YouTube channel PFP में। आज हम अंबुजा सीमेंट्स के बारे में चर्चा करने वाले हैं। अडानी ने अंबुजा सीमेंट्स को खरीद लिया है और स्टॉक 300 350 की रेंज से 550 600 की रेंज में चला गया है। तो स्टॉक क्या यहाँ से और भी ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर सकता है? तो ऐसे सिचुएशन में एज ए रिटेलर हमें क्या करना चाहिए, इसके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले कंपनी के फाइनेंशियल ट्रेंड पे नजर डाल देते हैं। रेवेन्यू प्रॉफिट आपको बढ़ता हुआ नजर आता है और 2022 में ऑल टाइम हाई रेवेन्यू और प्रॉफिट दिखाई पड़ता है, जो कि क्लियरली अच्छी बात है। लेकिन पिछले चार साल का फाइनेंशियल ट्रेंड देखकर आपको इतना अंदाजा आ जाएगा कि स्टॉक में कोई बहुत बड़ी ग्रोथ नहीं हुई है, चाहे वो रेवेन्यू के बेसिस पे हो या फिर प्रॉफिट के बेसिस पे। इससे हमें आइडिया मिल जाता है कि सीमेंट सेक्टर एक साइक्लिकल सेक्टर है और अंबुजा सीमेंट में आपको यही नेचर रिफ्लेक्ट होता हुआ नजर आता है। रिटर्न रेशियोज के बारे में बात करें तो आर ओ ई ग्यारह परसेंट है, आर ओ सी सोलह परसेंट है, आर ओ ए छः परसेंट है, तो डिसेंट रिटर्न रेशियोज नजर आते हैं। लेवरेज रेशियो के बारे में बात करें, डेट टू इक्विटी जीरो है, कंपनी पे कोई कर्जा नहीं है, इंटरेस्ट कवरेज रेशियो 45 का है, तो क्लियरली लेवरेज रेशियो भी आपको अच्छे ही नजर आते हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में बात करें तो टोटल प्रमोटर होल्डिंग है 63.22%, जिसमें से सब कुछ प्लेज है। म्यूचुअल फंड सात percent, other D I I नौ percent, F I I ग्यारह percent, retail and other category में नौ परसेंट की हिस्सेदारी है। शेयर होल्डिंग पैटर्न ओवरऑल अगर आप देखने जाएंगे 63% प्रमोटर के पास है, मतलब 50% से ज़्यादा प्रमोटर के पास है, बाकी सब आपको इंस्टीट्यूशंस का इंटरेस्ट भी अच्छा नजर आता है। ऐसे देखने जाएंगे अच्छा है, लेकिन पूरा का पूरा प्रमोटर होल्डिंग आपको प्लेज नजर आएगा, जो कि बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव फैक्टर यहां पर बन जाता है। रिसेंट ट्रेंड के बारे में बात करें, अदर डीआईआई म्यूचुअल फंड अपना स्टेक बढ़ा रहे हैं, एफआईआई कम कर रहे हैं, रिटेलर और अदर कैटेगरी बढ़ाते हुए नजर आते हैं। तो रिसेंट ट्रेंड में यहाँ पर ना ही कोई बहुत बड़ा पॉजिटिव है, ना ही बहुत बड़ा कोई नेगेटिव नजर आता है, मिक्स्ड सिग्नल्स हमें नजर आते हैं। कंपनी के वैल्यूएशन के बारे में बात करें तो 64 का पीई रेशियो है, जो कि हिस्टोरिकली हायर साइड पे है। प्राइस टू बुक रेशियो साढ़े तीन है, जो कि हिस्टोरिकली हायर साइड पे है। सेक्टर का पी रेशियो 35 है, तो क्लियरली वैल्यूएशन तो महंगा नजर आता है, चाहे वो हिस्टोरिकली हो या फिर सेक्टर के कंपैरिजन में हो। एक लाख पंद्रह हज़ार करोड़ की मार्केट कैप है। ओवरऑल देखने जाएंगे वैल्यूएशन सस्ता बिल्कुल भी नहीं, क्लियर कट प्रीमियम वैल्यूएशन दिखाई पड़ता है। स्टॉक के चार्ट पर आपको क्लियरली पता चलता है कि 400 के लेवल से गिरावट देखने को मिली, स्टॉक 300 तक गया, 300 के भी नीचे गया, वहां से आपको रिकवरी देखने को मिली, 350 400 की रेंज में 4-5 महीने ट्रेड किया, उसके बाद आपको बहुत अच्छी रैली देखने को मिली है और फिलहाल स्टॉक हमें 600 पर ट्रेड करता हुआ नजर आता है। स्टॉक अपने सारे मूविंग एवरेज के ऊपर ट्रेड कर रहा है। डेली आरएसआई 60 का लेवल है, ओवरऑल मोमेंटम अब भी अच्छा ही नजर आता है। लेवल्स के बारे में बात करें, अगर हम सपोर्ट और रेजिस्टेंस निकालने की कोशिश करेंगे तो हमारे लिए छह सौ का लेवल एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बन जाता है और 550 का लेवल सपोर्ट बन जाता है। वीकली चार्ट पर चलते हैं, रेजिस्टेंस सेम रहेगा, सपोर्ट भी सेम रहेगा। चार पाँच हफ्तों से इसी रेंज में ये ट्रेड कर रहा है। मंथली चार्ट पर अगर हम देखने जाएंगे तो यहाँ पर हायर लेवल तो सेम ही रहेगा क्योंकि ऑल टाइम आया है यहाँ पर, लेकिन अगर सपोर्ट देखने जाते हैं तो सपोर्ट थोड़ा सा नीचे शिफ्ट होता हुआ नजर आता है। अप्रॉक्सीमेटली 530 के आसपास आपको सपोर्ट नजर आता है। लास्ट महीने का जो लो बनाया था वो एक इंपॉर्टेंट लेवल की तरह काम करेगा। तो फिलहाल यहाँ पर करना क्या चाहिए, देखिए Ambuja cements as a company हमने देखा डिसेंट कंपनी है, लेकिन अडानी ने टेक ओवर किया है, उसके बाद सारा प्रमोटर होल्डिंग आपको प्लेज होता हुआ नजर आता है, जो कि क्लियरली बहुत ही ज़्यादा रिस्की बात है। यहाँ पर ऐसी कंपनीज में मैं पर्सनली तो इन्वेस्ट करना प्रेफर नहीं करता हूँ। वैसे भी सीमेंट सेक्टर है, सीमेंट सेक्टर साइक्लिकल सेक्टर होता है, तो मैं प्रेफर नहीं करता हूँ। ऊपर से अगर प्रमोटर की पूरी होल्डिंग प्लेज हो जाती है तो लॉन्ग टर्म के लिए बिना स्टॉप लॉस के लिए कुछ अगर काम करना है तो ऐसी कंपनीज मैं तो प्रेफर नहीं करूँगा और आपको सजेस्ट भी नहीं करूँगा। लेकिन यहाँ पर देखिए, मैं ये जो वीडियो बना रहा हूँ आपको एज अ इन्वेस्टमेंट पर्सपेक्टिव ज़्यादा मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, एज अ पोजिशनल ट्रेड यहाँ पर प्रेफर करना चाहूँगा। एक तो इलेक्शंस ऑलरेडी हो चुके हैं, गुजरात के इलेक्शंस अडानी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं और यहाँ पर 156 सीट्स मिली है जो कि रिकॉर्ड ब्रेकिंग है। तो क्लियरली यहाँ पर तो अभी टेंशन नहीं है अगले पाँच सालों के लिए, ये तो एक अच्छी बात हो जाती है। जितना भी हम लोग अवॉइड करेंगे, लेकिन कनेक्शन है ये हम सभी को पता है, और वॉलेटाइल हो जाते हैं कई बार स्टॉक्स, अडानी के स्टॉक्स इलेक्शन के रिजल्ट के दिन पर। तो फिलहाल यहाँ पर ये एक क्लियर हो चुका है और यहाँ पर अंबुजा सीमेंट्स खरीदने के बाद हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जिस प्रकार से बाकी के अडानी के स्टॉक्स आपको भागते हुए नजर आए हैं, उसी प्रकार का मोमेंटम आपको यहाँ पर भी देखने को मिल सकता है। वो सारे स्टॉक्स इतने भाग गए, कितने ओवर वैल्यूड हो चुके हैं, हम सभी को पता है। अंबुजा सीमेंट्स अगर उसके कंपैरिजन में तो आपको बहुत सस्ता नजर आएगा। तो फिलहाल यहाँ पर स्टॉप लॉस लेकर हम स्ट्रैटेजी के साथ अडानी खेलने के बारे में सोच सकते हैं। अडानी स्टॉक्स की जो क्रेजी रैली है उसे हम उसका हिस्सा यहाँ पर बनने के बारे में सोच सकते हैं। चार्ट पैटर्न भी एक अच्छा नजर आता है, यहाँ पर आप देख पाएंगे स्टॉक में गिरावट हुई, recovery I, cup and handle pattern आपको यहाँ पर बनता हुआ नजर आता है। स्टॉक में आपको ऑलरेडी एक ये जो एक अच्छी रैली देखने को मिली है, 400 के लेवल से ये रैली बनती हुई नजर आई है, 600 तक गई। उसके बाद यहाँ पर भी एक फ्लैग पैटर्न आपको टूटता हुआ नजर आया, यहाँ पर दूसरा पैटर्न बन रहा है। तो इस हिसाब से अगर ये रिपीट होता है तो 800 तक के लेवल हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। 200 पॉइंट का मोमेंटम और देखने को मिल सकता है। इसमें कितना समय लगेगा ये बताना मुश्किल है, लेकिन जिस हिसाब से स्टॉक यहाँ पर भागा है 2-3 महीने में भी ये लेवल आपको अचीव होते हुए नजर आ सकते हैं। और पहले भी अडानी ग्रुप के स्टॉक्स में आपको अच्छी रैली देखने को मिली है। तो किस प्रकार से प्लान रहेगा, यहाँ पर हमारा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो भी बहुत अच्छा बैठ रहा है। अगर ये स्टॉक आपको छह सौ रुपये के ऊपर जाता हुआ नजर आता है, 600 के ऊपर हम एंटर करेंगे, 550 का हमारा स्टॉप लॉस रहेगा। पचास रुपये पर शेयर का हमें यहाँ पर स्टॉप लॉस मिल रहा है, पचास रुपये का स्टॉप लॉस है और टारगेट दो सौ रुपये का है। तो वन इस टू फोर का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो यहाँ पर मिल रहा है। तो एक अच्छा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है, अच्छा पैटर्न यहाँ पर दिखाई पड़ता है। तो चाहे तो आप यहाँ पर रिस्क लेने के बारे में सोच सकते हैं। पर्टिकुलरली सिर्फ आपको ये देखना है कि भाई stock का प्राइस अच्छा चल रहा है, बहुत ज़्यादा हम लॉन्ग टर्म के लिए बात भी नहीं कर रहे हैं क्योंकि नेगेटिव पॉइंट्स मैंने आपको ऑलरेडी बता दिए हैं। वैल्यूएशन भी 64 का है, तो लॉन्ग टर्म के लिए साइक्लिकल सेक्टर में 64 के पी रेशियो पे कोई सेंस नहीं बनता है, लेकिन पोजिशनल ट्रेड के लिए चार्ट पैटर्न अच्छा नजर आता है और यहाँ पर हिस्ट्री रहा है अडानी ग्रुप का कि वो अच्छा परफॉर्म करते हैं। तो ये सब देखकर हम थोड़ा कैलकुलेटिव रिस्क लेने के बारे में सोच रहे हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। 550 हिट हो जाता है तो यहाँ पर तो क्लियरली एग्जिट करना है। एंट्री हमारी 600 के ऊपर ही बनेगी, 600 के ऊपर जाता है अगर 550 हिट हो जाता है, जो भी लॉस है एक्सेप्ट करना है। आपको जितना रिस्क लेना है उतना ही आपको क्वांटिटी प्लान करना चाहिए। पचास रुपये पर शेयर का हमारा स्टॉप लॉस है, तो अगर आपको सिर्फ सौ रुपये का रिस्क लेना है तो आप सिर्फ दो शेयर्स खरीदिए। अगर आपको 500 का रिस्क लेना है आप दस शेयर्स खरीदिए। ये टोटली आप पे डिपेंड करता है आप कितना रिस्क यहाँ पर लेना चाहते हैं। आई होप आपको वीडियो पसंद आता है, कुछ सीखने को मिलता है। Thank you, stay happy, happy investing.